Shivpuri जिले में मतदान से पहले अपने पक्ष में वोट डालने को लेकर वोटर्स को धमकाने और बेरहमी से मारपीट का मामला सामने आया है। घटना पिछोर विधानसभा के मायापुर थाना क्षेत्र के केमखेड़ा गांव की है, जहां 14 नवंबर की रात कल्लू पुत्र श्रीराम लोधी उम्र सैंतीस साल के साथ चार लोगों द्वारा न केवल बेरहमी से मारपीट की गई, बल्कि उसके घर का सामान भी तहस नहस कर दिया गया। कल्लू लोधी का कसूर केवल इतना था कि उसने दबंगों के कहे अनुसार वोट डालने से इनकार कर दिया था। इसी बात से नाराज होकर दबंगों ने कल्लू की बेरहमी से पिटाई कर दी, वहीं घर में तोड़फोड़ कर दी। पीड़ित ने पिछोर विधायक और shivpuri से कांग्रेस प्रत्याशी केपी सिंह कक्काजू के समर्थकों पर मारपीट का आरोप लगाया है। जानकारी के अनुसार पीड़ित कल्लू लोधी ने बताया कि गोलू राजा चौहान, नाती राजा चौहान, लिप्टन चौहान और कल्याण चौहान ने 14 नवंबर की रात उससे कहा कि तुम्हें कांग्रेस प्रत्याशी को वोट देना है। पीड़ित ने बताया कि जब उसने इससे मना किया तो चारों ने बेरहमी से उसकी पिटाई कर दी, वहीं घर में तोड़फोड़ कर दी। कल्लू लोधी ने बताया कि ये चारों पिछोर विधायक केपी सिंह कक्काजू के आदमी हैं, इसलिए उसकी थाने पर सही सुनवाई नहीं हुई है। पीड़ित ने एसपी ऑफिस में शिकायत दर्ज कराने की बात कहते हुए पुलिस से न्याय की गुहार लगाई है।
आपका?
कल्लू लोधी कैम खड़ा
कहाँ से आए हो आप? क्या मामला हुआ है आपके साथ में?
मारा पीटी की है।
किसने की है?
चौहान गोलू चौहान ने।
किस बात को लेके मारा है?
इस बात को कि हम बीजेपी में हैं, वे कांग्रेस के हैं।
नहीं तो आपके बीजेपी के कार्यकर्ता हैं?
अरे बीजेपी कार्यकर्ता नहीं है तो क्या अब दिन में लड़ाई हुई थी तो सब भग गए, मुझे अकेला पहाड़ कर फिर मारा मुझे।
हाँ। अच्छा, क्यों मारा है? क्या कह रहे थे वो लोग?
क्या कह रहे थे, बस इसलिए मारा कि इनके पक्ष में वोट दो।
कौन के पक्ष में?
के पी कक्का जूके में।
अच्छा, तो काय से मारा है आपको?
और क्या, लाठी से मारा, लातों से मारा और फिर घर में भी खींच के मारा, गेट मिटा दिया।
कितने कितने लोग थे वो?
चार लोग।
आपने एफ आई आर कराई उसकी?
हाँ कराई।
क्या पुलिस ने क्या किया?
पुलिस ने केस बराबर किया और मे, मेरा कितना खून निकला और जो मेरा हाथ भी मेरा फ्रैक्चर है, लेकिन उसको कुछ नहीं है और उसका केस क्रॉस करवा दिया पैसा देकर।
अच्छा, तो अब आपने कहीं और शिकायत की है इसकी?
मायापुर थाने पर। नहीं की, बस जब शिकायत करने जा रहा था मैं एसपी किया।
कब की घटना है?
ये चौदह तारीख को।
चौदह तारीख की है।
हाँ,
और तो दो दो दिन से आप क्या कर रहे थे?
कल सब दिन थाने में बैठे रहे और चौदह तारीख में रात के आठ बजे हुए तो मेरे पास कुछ साधन नहीं थे, क्या मैं आठ बजे मैं थाने पहुंच सकता था।
हाँ।